हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका SG Foodworld में। कुछ दिनों पहले मैंने आपके साथ शेयर की थी besan ki barfi with khoya की रेसिपी, जिस पे मुझे मिले थे बहुत सारे प्यारे कमेंट्स, साथ ही बहुत सारी रिक्वेस्ट भी आई थी बिना खोए के barfi की रेसिपी की। तो आज मैं लाई हूँ besan ki barfi, जिसके लिए ना ही आपको मलाई की ज़रूरत है, ना ही खोया और ना ही दूध। बिना mawa से बनने वाली ये barfi का टेस्ट भी ज़बरदस्त है और रेसिपी भी बहुत इजी है। बहुत ही कम Ingredients के साथ बनने वाली ये barfi मीठा खाने वालों को बहुत पसंद आने वाली है। तो चलिए देखते हैं इसकी रेसिपी। besan ki barfi बनाने के लिए सबसे पहले आप एक कढ़ाई लें, कढ़ाई को गैस पर रखें और फ्लेम को मीडियम कर दें। अब इसमें ऐड करेंगे besan. मैंने यहाँ पे 2 cup besan लिया है, ग्राम में मेजर करेंगे तो 400 ग्राम। अगर आपके पास मेजरिंग कप नहीं है और आप ग्राम में भी मेजर नहीं कर सकते तो एक कप सेट कर लीजिए जिसमें आप सारे Ingredients को माप पाएँ। हल्की सी कढ़ाई गर्म हो जाए तो इसमें धीरे-धीरे करके डालिएगा घी। एक ही बारी में घी मत डालिएगा, क्योंकि अगर घी ज़्यादा हो जाएगा तो barfi अच्छे से जमेगी नहीं और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी हो जाएगी, जिसकी वजह से वो टूटने लगेगी। स्लो टू मीडियम फ्लेम पर भूनते रहेंगे। घी और besan को अच्छे से मिला लेंगे, लगातार चलाते रहेंगे ताकि besan जले ना। अब आप देखेंगे कि besan बंधा बंधा सा हो रहा है और इकट्ठा होना शुरू हो गया है। मैंने यहाँ पे 3 से 4 बारी में घी की क्वांटिटी ऐड करी है और टोटल क्वांटिटी घी की besan को भूनने के लिए जो लगी है वो लगी है 1 cup, यानी कि 200 ग्राम। लगातार भूनते रहेंगे। बीच-बीच में आप मीडियम फ्लेम भी कर सकते हैं, पर जितना आप besan को धीमी आंच पर भूनेंगे उतनी ही barfi स्वादिष्ट बनेगी।
अगर आप रेसिपी के स्टेप्स को अच्छी तरह फॉलो करेंगे तो barfi एकदम बढ़िया बनेगी, बहुत बढ़िया से जम भी जाएगी और टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा। barfi बनाने के लिए आप रिफाइंड ऑयल का यूज़ ना करें क्योंकि टेस्ट जो है वो घी में ही अच्छा आता है। बेसन और घी अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब बेसन को लगातार भूनते रहेंगे लो फ्लेम पर। भूनते भूनते आप देखेंगे कि बेसन में बहुत अच्छा सा टेक्सचर आना शुरू हो गया है। कलर थोड़ा डार्क हो गया है। कंटिन्यूस स्टर करते रहेंगे। अब बेसन को भूनते हुए मुझे पंद्रह मिनट हो चुके हैं। आप देखेंगे कि बेसन बिल्कुल पतला होना शुरू हो गया है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि स्टार्टिंग में बेसन जो है घी एब्जॉर्ब कर लेता है और धीरे धीरे करके रिलीज़ करना शुरू करता है। तो भूनते भूनते थोड़ी देर बाद बेसन की कंसिस्टेंसी बिल्कुल पतली हो जाती है। कलर भी हल्का सुनहरा हो गया है। इस स्टेज पे आप चाहें तो थोड़ा सा फूड कलर डाल सकते हैं। अगर आप कलर ऐड कर रहे हैं तो चुटकी भर ही डालें। ये barfi बिना किसी प्रिजर्वेटिव के 10 से 15 दिन आराम से चल जाएगी। बेसन को लगातार भूनते रहेंगे। अब थोड़ी देर बाद आप देखेंगे कलर बिल्कुल गोल्डन ब्राउन हो गया है। इस स्टेज पे फ्लेम बिल्कुल बंद कर दीजिए। पर बेसन अभी भी आपने भूनना है एक से दो मिनट तक, क्योंकि कढ़ाई गरम है और अगर हम बेसन को ऐसे ही छोड़ देंगे तो वो जल सकता है। बेसन को थोड़ी देर के लिए अलग रख देंगे ठंडा होने के लिए। तब तक हम तैयार कर लेते हैं Sugar syrup, यानी कि चाशनी। चाशनी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया एक पतीला और उसमें डाली है सवा कप चीनी, मतलब एक कप पूरा और एक चौथाई कप और, और टोटल ये ढाई सौ ग्राम है। अब इसमें डालेंगे पौना कप पानी। जिस कप से मैंने चीनी डाली थी सेम कप से मैंने पानी भी डाला है और ये होगा तकरीबन 150 ml। अब चीनी को घुलने देंगे और फ्लेम मीडियम पर कर देंगे। आठ से दस मिनट के लिए चीनी को पकने देना है।
और जब इसकी कंसिस्टेंसी कुछ इस तरीके से हो जाए, यानी कि शहद जैसी, तो एक प्लेट पर एक ड्रॉप गिराएंगे और हल्के के बीच में चेक कीजिए। हल्का एक तार बन रहा है तो मतलब Sugar syrup रेडी है। अभी ठंडी होकर भी ये चाशनी और गाढ़ी हो जाएगी, इसलिए हमें इसको और नहीं पकाना है। अब गैस बिल्कुल बंद कर देंगे, चाशनी को हल्का ठंडा होने देंगे। अब barfi को जमाने के लिए एक ट्रे ले लेंगे। ट्रे को घी से चिकना करेंगे ताकि barfi सेट होने के बाद आसानी से निकल पाए। चाशनी थोड़ी ठंडी हो गई है और बेसन भी मीडियम हॉट है। तो अब बेसन में चाशनी डालेंगे धीरे धीरे करके, एक बारी में नहीं डालेंगे, मिक्स करते रहेंगे अच्छे से। अब मैंने यहाँ पे सारी चाशनी डाल दी है और मिक्स भी कर लिया है। अब बिना किसी देरी की इसको ग्रीसिंग ट्रे में ट्रांसफ़र करेंगे। चम्मच या स्पैचुला से इसको एक साथ कर लेंगे। मैंने इस barfi को गार्निश करने के लिए कुछ पिस्ता और बादाम को काट कर रखा है पहले से। barfi के मिक्सचर पर पिस्ता और बादाम को अच्छी तरह फैलाकर डालें और एक स्पैचुला की मदद से हल्का सा दबा लें। बहुत ही जल्दी जम जाती है ये barfi. इसकी कटिंग में आपको कोई दिक्कत ना आए तो जिस तरीके से आपको कटिंग करनी है वहाँ पे हल्का सा निशान लगा लें, जैसे मैं आपको यहाँ करके दिखा रही हूँ, ताकि barfi जब सेट हो जाएगी तो कटिंग करने में कोई परेशानी नहीं आएगी। देखिए कितनी बढ़िया लग रही है ये barfi. इसको सेट होने में मुश्किल से 20 मिनट लगेंगे। 20 मिनट बाद मैं आपको दिखाती हूँ कि ये barfi कैसी लग रही है। अब नाइफ़ की मदद से जहाँ जहाँ हमने निशान लगाया था वहाँ पे कट कर लेंगे। देखिए कितनी बढ़िया सी सेट हुई है और आसानी से निकल गई है।
कितनी सॉफ्ट है और मज़ेदार लग रही है। तो इन्जॉय करिए ये टेस्टी barfi अपनी फैमिली के साथ और बताइएगा ज़रूर कैसी लगी आप सबको ये रेसिपी। मिलेंगे ऐसी ही और टेस्टी डिलीशियस Recipes के साथ। तब तक के लिए good bye, take care and don't forget to like, share and subscribe. Thank you.